जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 हटाए जाने के बाद राज्यों की सुरक्षा भी बढ़ा दी गई है। सुरक्षा व्यवस्था को लेकर उत्तराखंड में आईजी कानून व्यवस्था का प्रभार संभाल रहे अजय प्रकाश अंशुमन से बातचीत की हमारे ब्यूरो चीफ राव शफात अली ने।
आज एक ऐतिहासिक दिन है। केंद्र सरकार ने जम्मू कश्मीर से धारा 370 को समाप्त कर दिया है। संवेदनशीलता को देखते हुए राज्यों को अलर्ट पर रखा गया और इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ आला अधिकारी मौजूद हैं पुलिस के। सर, संवेदनशील है आज का मामला, किस तरह का अलर्ट?
देखिए, जैसा कि आप अवगत हैं, धारा तीन सौ सत्तर भी हटाई गई है और कुछ ही दिनों में पंद्रह अगस्त और बकरीद और ये सब भी पर्व आने वाले हैं, तो पुलिस पूरी मुस्तैदी से काम कर रही है। हमने समस्त पुलिस अधीक्षक, वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक, इन लोगों को आवश्यक निर्देश दे दिए हैं। फोर्सेज को मोबिलाइज करके जितने भी उनके पास फोर्सेज हैं उनका सही इस्तेमाल किया जा रहा है और पूरी तरह से हम लोग मुस्तैद हैं।
सर, दो दिन से कयास लगाए जा रहे थे, कयासों को देखते हुए आपने सुरक्षा बढ़ाई या केंद्र सरकार से कोई, गृह मंत्रालय से कोई आदेश?
नहीं नहीं, हम लोग ये एक नॉर्मल ये रूटीन प्रक्रिया है और चूँकि पंद्रह अगस्त भी आने वाला था तो हम लोग अपने सारे जनपदों को आवश्यक निर्देश इस संबंध में दिए हैं कि विशेष रूप से वो मुस्तैदी रखेंगे।
सर, बॉर्डर एरियाज हैं, वहाँ पर सुरक्षा व्यवस्था ज़्यादा कड़ी की गई है और जो व्यस्त इलाके हैं।
नहीं, आपसी समन्वय है हमारा। हमने इस संबंध में आई जी एस एस बी से भी बात करी है और इस, हमने सभी लोगों को ये एक जनरल सर्कुलर हमने दिया है कि आप लोग पूरी मुस्तैदी से काम करेंगे।
आ, सर, देखिए, उत्तराखंड एक शांत राज्य है, हालाँकि किस तरह की मॉनिटरिंग चल रही है आखिर सर?
जैसा मैंने आपको बताया कि हमें कहीं से भी कोई अप्रिय सूचना की खबर नहीं है। ये इंगित करता है कि हम लोग बहुत ही एक शांत प्रदेश हैं और हम आशा करते हैं कि आगे भविष्य में भी हमें हमारी कानून व्यवस्था इसी तरह से।
शुक्रिया हमसे बात करने के लिए। तो उत्तराखंड अलर्ट पर है, लेकिन सुरक्षा व्यवस्था पूरी तरह से चाक चौबंद है। कैमरा पर्सन अभिषेक के साथ मैं राव शफात अली, Khabrain Abhi Tak, देहरादून।